केंद्र सरकार द्वारा इको सेंसिटिव जोन को लेकर जो कानून पसार किया गया है, उसका विरोध करते हुए आज यहाँ पर आदिवासी समाज के लोग नर्मदा जिले के केवड़िया गांव में आज इकट्ठे हुए हैं। आप यहाँ पर वीडियो में देख सकते हो, यहाँ पर ये जो लोग हैं वो आदिवासी समाज के लोग हैं, यानी कि केंद्र सरकार द्वारा इको सेंसिटिव जोन का जो कानून लगाया गया है उसके विरोध में आज वह लोग इकट्ठे हुए हैं। आइए हमारे साथ यहाँ पर आदिवासी समाज के कुछ आगेवान उपस्थित है और इको सेंसिटिव जोन की कन्वीनर उपस्थित है। हम उनसे जानने का प्रयास करेंगे कि इस कार्यक्रम का मुख्य हेतु क्या है और आगे वह क्या करने वाले हैं।
केंद्र सरकार के वन पर्यावरण मंत्रालय द्वारा 5 मई 2016 के दिन जो कानून बनाया गया है, वो कानून में हमारे नर्मदा जिले के 121 गांव आते हैं और इक्कीस गांवों में जो रेवेन्यू रिकॉर्ड है सात नंबर में, उसमें एक डी की एंट्री हो गई है, तो उसको हटवाने के लिए, इको सेंसिटिव जोन हटाने के लिए और केवड़िया जो केवड़िया का मुद्दा है एसओयू का, सत्ता मंडल विधेयक मंडल का, वो हटाने के लिए आज हम बड़ी मात्रा में केवड़िया में इकट्ठा हुए हैं। सरकार की गाइडलाइन को ध्यान रखते हुए यहाँ सोशल डिस्टेंस और मास्क भी लगाया गया और हम सरकार की गाइडलाइन की तरह ही आगे बढ़ रहे हैं।
आइए हमारे साथ और भी यहाँ पर आदिवासी समाज के एक स्थानिक आगेवान उपस्थित है और उनसे भी जानने का प्रयास करेंगे कि इसी कार्यक्रम को लेकर उनका क्या कहना है।
ये जब से केवड़िया एसओयू डेवलपमेंट एरिया जो विधेयक बनाया, तब से लेके आज तक हम लोगों ने कम से कम 25-30 आवेदन पत्र दिए, राज्यपाल साहब तक, सीएम साहब तक, पीएम साहब तक हम लोगों ने आवेदन पत्र दिए, लेकिन इसका कोई नतीजा नहीं आया, कोई हमको उसका उत्तर नहीं मिला। हमारा एक मित्र है ए आर तड़वी करके, इन्होंने आदिवासी निगम सेंट्रल गवर्नमेंट का वहाँ भी लेटर दिया, वहाँ से तीन दफ़ा लेटर दिया गया, लेकिन उसको वो लेवल पे भी आंसर नहीं मिला। तो आखिर में हम लोग हार थक के ये एक एहसास किया कि अभी जैसे दिल्ली में खेडूत आंदोलन चल रहा है, बारह लाख लोग बैठे हुए हैं रोड पे, इस तरह जब तक हम एक जगह पे धरना आंदोलन नहीं करेंगे तब तक सरकार हमारी बात नहीं सुनेगी, ऐसा सोचकर आज हम लोगों ने ये पूरे 121 गांव के लोगों को बताया और यहाँ के खास करके स्थानिक आगेवानों को, जो जो अलग-अलग पार्टियां के लीडर है उन लोगों को भी बताया गया, लेकिन वो लोग आज आए नहीं। हमारा ये कहना है यहाँ पार्टी, धर्म, संप्रदाय या जाति ये सब छोड़कर एक आदिवासियों के उत्थान के लिए, आदिवासियों को हो रहे अन्याय के सामने लड़ने के लिए सब इकट्ठे हो, यही हमारी सबसे विनती है। लेकिन कोई आज हमारी बात सुनने को तैयार नहीं है, इसीलिए हमको, हम मजबूरन यहाँ 121 गांव के लोग इकट्ठे होकर धरना प्रदर्शन में बैठे हुए हैं और जब तक हमको न्याय नहीं मिलेगा हम लोग ये जारी रखेंगे।
और भी यहाँ पर हमारे साथ एक आगेवान उपस्थित है, हम उनसे भी जानने का प्रयास करेंगे कि इसी कार्यक्रम को लेकर उनका क्या कहना है।
इको सेंसिटिव जोन हटाओ और जो टूरिज़्म कानून बनाया है उसको हटाओ, ये बात लेके आज 121 गांव के जो पूरे बुजुर्ग लोग हैं, नौजुवान है, बहन माताएं यहाँ इकट्ठे हुए हैं और 121 गांव की जो ज़मीन हड़पने की जो सरकार की जो चाल है और यहाँ eco sensitive Statue of Unity के नाम पे यहाँ केवड़िया की अगल बगल के गांव के लोगों को विस्थापन करके जो सरकार की साजिश है उसके खिलाफ यहाँ एक सौ इक्कीस गांव के लोग इकट्ठे होके आज तक सरकार को कहीं आवेदन दिए हैं लेकिन उनका कोई प्रत्युत्तर नहीं दिया है।
હાલમાં જે ઇકો સેન્સિટિવ ઝોન જે બનાવ્યો છે એમાં એકસો એક એકવીસ ગામો આવરી લીધા છે નર્મદા જિલ્લાના, અને એ કાયદા મુજબ ખેડૂતનો માલિકી હક અડધો થઈ જાય છે, એ ગુલામ થઈ જાય છે. એણે કંઈ પણ કરતા પહેલાં સરકારની પરમિશન, જંગલ ખાતાની પરમિશન લેવી પડે છે. પોતાની મિલકતમાં આ રીતના કોઈ દખલગીરી કરે તો કઈ રીતે ચલાવી લે? એટલે આ લોકો પહેલાં તો આવેદનપત્ર બે હજાર સોળમાં પણ આપ્યું, સત્તરમાં આપ્યું, અઢારમાં આપ્યું અને હાલના તબક્કે એ લાગુ કરી દીધો છે એમણે. અને સાત બાર આઠની નકલ ગામના નમૂનો નંબર છ હકપત્રક હકપત્રકની એકસો પાંત્રીસ ડીની નોટિસ પણ દીધી અને સરકાર બી લગભગ કમસે કમ બસો શબ્દોની એન્ટ્રી પાડી દીધી. એ શબ્દોની અંદર તમામ ઉલ્લેખ કરેલો છે શું કરી શકશે શું નહીં કરી શકશે.
तो अभी जो पानी पैर तक था वो नाक तक आ चुका है।
એટલે અમને એની અમે વિરોધ છે. આ અમારા મિલકત ઉપર જે જંગલ ખાતાએ હક કર્યો છે એ હકને હટાવવો જોઈએ.
अभी यहाँ नर्मदा जिला के जितने भी असरग्रस्त लोग हैं उनके सपोर्ट में जो नहीं भी असरग्रस्त है वही भी लोग यहाँ इकट्ठे हुए हैं।
અને એના માટે અમારા ગરુડેશ્વર તાલુકાનું વેલચંડી ગામ એ જાગૃત ગામ છે, એમણે કોર્ટમાં તરત જ કેસ દાખલ કરી દીધો અને ગયા મહિને એની જજમેન્ટ પણ આવી ગઈ કે એમને આમાંથી આ આ જે એન્ટ્રી પાડી છે એ એન્ટ્રી રદ કરે.
और जहाँ तक सरकार प्रशासन उन हम लोगों की मांगे पूरी नहीं करेंगे वहाँ तक ये धरना का प्रदर्शन चालू रहेगा और वो भी <clears throat>
પરંતુ એ ફક્ત એક ગામ પૂરતું છે, બાકીના એકસો વીસ ગામનું શું?
गांधी के रास्ते पे अहिंसक लड़ाई जारी रहेगी।
એકસો વીસ ગામની આ એન્ટ્રીઓ હટાવવા માટે અમે લોકો આ ધરણા રહ્યા છે.
तो ये थे हमारे आदिवासी समाज के आगेवान जिन्होंने हमको कार्यक्रम के बारे में जानकारी दी।
સાથે સાથે અહીંયા સ્ટેચ્યુ ઓફ યુનિટીની તૈયારી ઓથોરિટી એ ગાંધી આવી છે એને પણ હટાવવી જરૂરી છે, કારણ કે એના થકી અમારા ગ્રામ પંચાયતના જે હકો છે, પંચાયતના હકો છે તથા પેશાએ મુજબના જે એમને અધિકારો વિશેષ આપવામાં આવેલા તથા પ્રાંતીય માલિકીના જે અધિકારો છે એનું હનન થાય છે.
आप यहाँ पर वीडियो में देख सकते हो, यहाँ पर ये जो आदिवासी समाज के जो लोग हैं वो यहाँ पर कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन का पालन करते हुए आज वो लोग यहाँ पर धरने धरना प्रदर्शन पर बैठ गए हैं। अब आदिवासी समाज के लोगों की मांग है कि हमारे साथ जो अन्याय जो हो रहा है और हमारी मांगें जब तक पूरी नहीं होगी तब तक हम इस जगह को छोड़ने वाले नहीं है।
જેથી કરીને આ બે કાયદાઓ હટાવવા માટે ધરણા પ્રદર્શન જારી
आप यहाँ पर वीडियो में देख सकते हो, यहाँ पर पुलिस प्रशासन तंत्र है वो भी घटनास्थल पर मौजूद है। एक नज़र आप देख सकते हो नर्मदा जिले के केवड़िया गांव का ये नज़ारा। हालांकि यहाँ पर इको सेंसिटिव जोन का जो कानून सरकार द्वारा जो लगाया गया है उसको रद्द करने की मांग को लेकर आज आदिवासी समाज के जो लोग हैं वो धरना प्रदर्शन पर यहाँ पर बैठ गए हैं। अब देखना यह रहा कि सरकार उसकी मांग पूरी करती है या नहीं। कैमरामैन शंकर दड़वी के साथ गौतम व्यास, गुजरात, नर्मदा।